hello friends, तो आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं E-governance के बारे में। जी हां फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि E-governance आखिर है क्या, E-governance कैसे काम करती है और कहां पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि आखिर ये E-governance है क्या। तो फ्रेंड्स, आप E-governance को ऐसे समझ सकते हैं, हमारी सरकारों के जितने भी काम होते हैं, यानी कि गवर्नमेंट से रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज होती हैं जिनको लोगों तक पहुंचाना होता है, उनको ऑनलाइन मोड पर शिफ्ट करना, यानी कि उनको ऑनलाइन तरीके से लोगों तक पहुंचाना। इसको इसलिए किया जाता है ताकि जो लोग हैं उनको जो सरकारी ऑफिसेज होते हैं उनके चक्कर ना लगाने पड़े और वो जो चक्कर लगाने में उनका जो समय बर्बाद होता है, उनका जो पैसा बर्बाद होता है, उसको वहाँ से बचाया जा सके। तो फ्रेंड्स, ऐसे में आज हमारे बहुत सारे ऐसे काम हैं जिनको हमारी सरकारों ने ऑनलाइन मोड पर शिफ्ट कर दिया है। अगर इन कामों की हम गिनती करें तो इनमें आप ले सकते हैं जीएसटी से रिलेटेड जो भी काम होते हैं उनको आप ऑनलाइन कर सकते हैं। आपके जितने भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जैसे aadhaar card हो गया, pen card हो गया, driving licence हो गया, आपके और भी जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको आप ऑनलाइन मोड पर अप्लाई कर सकते हैं, उनको ऑनलाइन मोड पर आप उनको एडिट करवा सकते हैं। आपकी जैसे टिकट बुकिंग हो गई, आपको ट्रेन की टिकट बुक करनी है, आपको प्लेन की टिकट बुक करनी है, इन सभी कामों को आप आज ऑनलाइन कर सकते हैं। आप बिजली का बिल अगर भरना चाहते हैं, पानी का बिल भरना चाहते हैं, आपको मोबाइल रिचार्ज करना है, आपको अपना टीवी रिचार्ज करना है, यानी कि किसी भी तरीके का जो बिल होते हैं या जो रिचार्ज होते हैं उनको आप अपने मोबाइल से इंटरनेट के जरिए आज आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें बैंकिंग सेक्टर्स की, तो यहाँ पर आप आज ऑनलाइन पेमेंट्स कर सकते हैं, आप ऑनलाइन कुछ भी खरीदना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। तो ये जो भी काम होते हैं जो सरकार से कहीं ना कहीं लिंक होते हैं, जो लोगों तक पहुँचाना कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट होता है, ये सभी काम हमारे E-governance के तहत आते हैं और इन सभी को कहीं ना कहीं आज हम ऑनलाइन तरीके से कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा, ये जो भी सर्विसेज मैंने आपको बताई हैं, जो भी काम मैंने आपको बताए, इन सभी के लिए आपको मोबाइल एप्लीकेशंस मिल जाते हैं जिनको आप प्ले स्टोर से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और कुछ ऐसे एप्लीकेशंस होते हैं जो आपके मोबाइल में प्री इंस्टॉल्ड आते हैं। तो ऐसे में फ्रेंड्स, अगर हम बात करें हमारी जो गवर्नमेंट सर्विसेज हैं वो सारी कहीं ना कहीं आज के इस समय में ऑनलाइन मोड पर या कह सकते हैं इंटरनेट पर उपलब्ध है, उनको आप घर बैठकर आसानी से उनका लाभ उठा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो कंप्लीट कंसेप्ट है सर्विसेज का जो कि इंटरनेट के जरिए आप कर सकते हैं, इसी को कहते हैं हम E-governance. इसके लिए फ्रेंड्स एग्जाम्पल के तौर पर आप ले सकते हैं उमंग एप्लीकेशन। आप सभी ने इसका नाम सुना होगा। अगर आपको नहीं पता है कि उमंग एप्लीकेशन क्या है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं, वहां पर मैंने कंप्लीटली एक्सप्लेन करा हुआ है कि उमंग एप्लीकेशन क्या है, किस लिए आप इसको यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो उमंग एप्लीकेशन है इसके अंदर जो भी सरकार की सर्विसेज होती हैं, फिर चाहे वो ईपीएफ ले सकते हैं, वो जीएसटी ले सकते हैं, या फिर कोई ऑनलाइन डॉक्यूमेंटेशन है वो ले सकते हैं, वो सारे काम आपको उस एप्लीकेशन के अंदर मिल जाते हैं। वहाँ से आप उनको ऑपरेट कर सकते हैं, उनको आप वहाँ से कहीं ना कहीं ट्रैक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से ये जो E-governance है ये लोगों की काफ़ी ज़्यादा मदद कर रही है ऐसे में, ताकि आपको जो सरकारी दफ्तर है उनके चक्कर ना लगाने पड़े, वहाँ पर उनको बार बार उनको जाना ना पड़े।
तो फ्रेंड्स ये होता है E-governance, आप समझ गए होंगे कि क्या होता है ये। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।